हमारी आज की कहानी देखकर शायद आप भी अपनी बहन पर शक करने लगे। कहानी की शुरुआत ल्यूगी नाम के एक नौजवान से होती है, जो सुबह सुबह चाय की चुस्की का मज़ा ले रहा था। तभी उसे उसकी लवर सिंधिया का फ़ोन आता है। सिंधिया उसे पूछती है, ल्यूगी, तुम मेरी सुबह सुबह लोगी? मगर ल्यूगी उसे ये कहकर मना कर देता है कि आज मुझे मेरे पेरेंट्स के साथ बाहर जाना है। कुछ देर बाद वो अपने पेरेंट्स के साथ अपनी दादी की कब्र पर पहुँच गया था, क्योंकि आज उसकी दादी की बरसी थी। इसी बीच एक खूबसूरत सी लड़की वहाँ आती है। इस सुंदर सी कन्या का नाम सोनिया था और ये ल्यूगी की चचेरी बहन थी। ल्यूगी के पिता उससे पूछते हैं, सोनिया, तुम्हारा बाप कहाँ है? इस पर सोनिया कहती है, ताऊ जी, उन्हें ज़रूरी काम आ गया था। दादी की बरसी मनाकर वो सभी सोनिया के साथ उसके घर जाते हैं। खाना खाते समय सोनिया के पिता अपने परिवार से माफ़ी मांगते हैं कि आज वो अपनी माँ की बरसी पर पहुँच ना सका। साथ ही साथ वो ये भी कहता है कि काम के सिलसिले में मुझे पैसों की ज़रूरत है, इसलिए मैं हमारे पेरेंट्स का घर बेचना चाहता हूँ। ये सुनकर ल्यूगी के पिता गुस्से में कहने लगे, उस घर में मेरा भी हिस्सा है छोटे, तुम अकेले सब नहीं कर सकते। उनकी बहस से परेशान होकर सोनिया ल्यूगी को अपने कमरे में ले आती है, जहाँ वो अपने बचपन की तस्वीरें दिखाते हुए कहती है कि तुम बचपन में मुझसे बहुत प्यार करते थे। अब वो प्यार भाई बहन वाला था या कोई और, इसके बारे में तो सोनिया ही बता सकती थी। अगले दिन ल्यूगी अपने ऑफ़िस में आता है। उसका बॉस उसके काम से बहुत खुश था, जिस कारण वो उसे एक बड़ा प्रोजेक्ट देता है। बॉस आगे कहता है कि मुझे किसी काम से बाहर जाना है, क्या तुम मेरी पत्नी मार्शला के साथ एक प्रॉपर्टी देखने जा सकते हो? थोड़ी ही देर बाद ल्यूगी मार्शला के साथ प्रॉपर्टी देखने पहुँच जाता है। वापस जाते समय मार्शला के पैर में मोच आ जाती है। ल्यूगी उसे संभालता है। उसका दर्द घटाने के लिए उसके पैर को सहलाने लगता है और सहलाते सहलाते उसकी नज़र मार्शला की गुफा पर पड़ जाती है। ये देखकर मार्शला भी ल्यूगी का कोई खास आँख सहलाना चाहती थी, लेकिन सहला नहीं पाती। उसी शाम को अचानक सोनिया ल्यूगी के घर आ धमकी। वो उसे यूँ अचानक आने का कारण पूछता है, जिस पर सोनिया बताती है, मेरे पेरेंट्स तीन दिन पहले घूमने गए थे, मगर वो अब तक घर नहीं आए, जबकि उन्हें उसी शाम को आ जाना चाहिए था। वैसे मैंने पुलिस को बता दिया है, लेकिन उन्हें भी वो कहीं नहीं मिल रहे। ल्यूगी कहता है कि तुम जब तक चाहो जहाँ रह सकती हो, मैं इसके बारे में अपने पिता से भी बात करूँगा। अगले दिन सिंधिया ल्यूगी को फ़ोन करती है, जिसे वो नहाते नहाते बाथरूम में ही छोड़ आया था और अब बाथरूम में सोनिया नहा रही थी। जब वो फ़ोन लेने बाथरूम में आया तो अपनी खूबसूरत बहन का बदन देखकर वो ध्यान मुक्त हो गया। तभी सिंधिया फ़ोन पर ज़ोर से कहती है कि आज रात मैं तुम्हारे साथ बिताना चाहती हूँ, तुम्हारे गरम गरम औज़ार से अपनी गुफा का पानी निकालना चाहती हूँ। ये सुनकर सोनिया कहती है कि रात को मैं मूवी देखने चली जाऊँगी, मैं कबाब में हड्डी नहीं बनना चाहती। अपने कहे अनुसार सोनिया घर से बाहर और सिंधिया घर के अंदर आ गई थी, जिसके बाद वो और ल्यूगी जिस्मानी खेल का मज़ा लेना शुरू करते हैं। दोनों आज कई दिनों बाद मिले थे, इसलिए वो दोनों पूरी रात प्यार करने वाले थे। इसी बीच सोनिया भी घर वापस आ गई थी। पूरे घर में सिंधिया की गरम गरम आवाज़ें गूंज रही थी, क्योंकि ल्यूगी उसकी अच्छी तरह ठुकाई कर रहा था। उसकी आहें सुनकर सोनिया जानबूझकर उनके कमरे में आती है और कहने लगती है, ओह, माफ़ करना, मुझे नहीं पता था कि तुम दोनों प्यार कर रहे हो।
सोनिया सिंधिया से कहती है कि मैं कल रात ही यहाँ आई थी। सिंधिया ल्यूगी से नाराज़ होकर कहने लगी, तुमने मुझे इस बारे में क्यों नहीं बताया? तो इस पर ल्यूगी सिंधिया से माफ़ी मांगकर उसे मनाने लगता है। अगली शाम को वो तीनों साथ में मूवी देखने जाते हैं। सोनिया को साथ लाना सिंधिया को अच्छा नहीं लगा था, लेकिन फिर भी वो चुप रहती है। मूवी देखने के बाद सिंधिया को उसके घर छोड़कर ल्यूगी और सोनिया अपने घर वापस आ गए थे। घर आकर अचानक सोनिया रोने लगती है। ल्यूगी उससे उसके रोने का कारण पूछता है तो सोनिया रोते रोते कहने लगी, तुम्हारे अलावा मुझसे कोई प्यार नहीं करता। जिसके बाद देखते ही देखते वो दोनों अपनी सारी हदें पार कर गए। अगले दिन ऑफ़िस में ल्यूगी के दिमाग पर सोनिया के खूबसूरत बदन का सुरूर चढ़ा रहता है, जिसके बाद वो जल्दी जल्दी घर आता है और सोनिया की गुफा में अपना हथियार डालकर उससे प्यार करने लगता है। शाम को ल्यूगी के पिता उससे मिलने उसके घर आते हैं। जवान होने पर ल्यूगी अपने पेरेंट्स से अलग दूसरे घर में रहने लगा था। ल्यूगी के पिता सोनिया से कहते हैं कि पुलिस को अभी तक तुम्हारे पेरेंट्स के बारे में कुछ नहीं पता। वो सोनिया से आगे कहते हैं, तुम्हारा जहाँ रहना ठीक नहीं, तुम्हें हमारे साथ हमारे घर रहना चाहिए। तुम्हारा जहाँ रहना सिंधिया को अच्छा नहीं लग रहा। कुछ ही दिनों में इन दोनों की शादी होने वाली है, तुम्हें मेरे साथ ही चलना चाहिए। लेकिन ल्यूगी कहता है कि सोनिया किसी होटल में रह लेगी। इसके बाद ल्यूगी और सोनिया बीच पर घूमने जाते हैं, जहाँ घूमते घूमते सोनिया उससे कहती है कि मैं तुम्हारी बहन नहीं हूँ, मेरी माँ शादी से पहले किसी और से गर्भवती हो गई थी। वो आगे और भी राज खोलते हुए कहती है कि तुम्हारे पिता कोई अच्छे इंसान नहीं है, उनका मेरी माँ के साथ चक्कर चल रहा है और अपनी असिस्टेंट के साथ भी। ये जानकर कि सोनिया मेरी बहन नहीं, ल्यूगी बहुत खुश होता है और वो बीच पर ही उससे प्यार करने लगता है। अगले दिन सिंधिया के घर एक पार्टी चल रही थी, जिसमें ल्यूगी के पेरेंट्स भी शामिल होते हैं। कुछ देर बाद ल्यूगी भी सोनिया को लेकर पार्टी में पहुँच जाता है। पार्टी के दौरान सिंधिया के पिता सिंधिया और ल्यूगी की शादी अनाउंस कर देते हैं, लेकिन ल्यूगी सबके सामने सिंधिया से शादी करने से मना कर देता है। उसका कहना था कि वो किसी और से प्यार करता है। तभी सोनिया उसके पास आकर उसे चूम कर कहती है कि मैं भी तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। सिंधिया उससे कहती है कि ये तो तुम्हारी बहन है, तुम इससे शादी कैसे कर सकते हो? तो ल्यूगी सबसे कहता है कि सोनिया मेरी सगी बहन नहीं है, इससे मेरा खून का कोई रिश्ता नहीं है। ल्यूगी की इस घटिया हरकत के कारण सिंधिया के पिता उसे धक्के मार मार कर पार्टी से बाहर निकाल देते हैं। इस बात से ल्यूगी के पिता को भी काफ़ी गहरा धक्का लगा था और वो भी अपने बेटे से सारे रिश्ते नाते तोड़ लेते हैं। अब ल्यूगी और सोनिया अपने घर वापस आ गए थे। दोनों आज बहुत खुश थे। वो दोनों पहले जश्न मनाते हैं और फिर एक दूसरे को चाट चाट कर प्यार करने लगते हैं। अगली शाम वो दोनों एक क्लब में जाते हैं, जहां उनकी मुलाकात फ्रैंकी नाम की एक लड़की से होती है। नशे में धुत होने के कारण वो तीनों एक दूसरे से प्यार करने लगते हैं। दूसरे दिन सुबह फ्रैंकी को सोनिया की डायरी मिलती है, जिसे वो पढ़ने लगती है। कुछ दिनों बाद सोनिया ल्यूगी से मिलने उसके ऑफ़िस में आती है, जहां उसकी खूबसूरती देखकर सभी उछलने लगे। ल्यूगी का बॉस तो उससे खुश होकर उसे अपनी सेक्रेटरी बना लेता है। अगले ही दिन ल्यूगी का बॉस उससे कहता है कि मार्शला मूवी देखने जाना चाहती है, तुम्हें उसके साथ जाना होगा।
रात को जब ल्यूगी मार्शला को लेने उसके घर गया तो मार्शला सिनेमा जाने से मना कर देती है, लेकिन वो उसे अपने साथ खाना खाने को कहती है। पति के घर न होने के कारण वो ल्यूगी को रिझाने लगी, लेकिन ल्यूगी उसे रोककर अपने घर वापस आ जाता है। अगली सुबह अखबार देखकर ल्यूगी को पता चला कि फ्रैंकी लापता हो चुकी है। इस खबर से वो काफी चौंक गया था। इसके बाद वो अपनी किसी जरूरी मीटिंग पर चला जाता है, मगर सोनिया ने उसके जरूरी फाइल के सारे कागज खराब कर दिए थे, जिस कारण आज की डील कैंसिल हो जाती है। डील कैंसिल होने पर उसका बॉस उसे नौकरी से निकाल देता है। घर आकर ल्यूगी सोनिया से झगड़ा करने लगा क्योंकि उसने उसकी जरूरी फाइल खराब कर दी थी और उसी कारण उसकी नौकरी भी चली गई थी। तो इस पर सोनिया उसे कहने लगी कि मैंने ये सब जानबूझकर किया क्योंकि मुझे मार्शला का तुम्हारे करीब आना अच्छा नहीं लगता। कुछ देर बाद ल्यूगी के हाथ भी सोनिया की डायरी लग जाती है, जिसमें से दो पेज फटे हुए थे। सोनिया इस समय वॉक करने बाहर गई हुई थी। इसी बीच ल्यूगी के हाथ एक वीडियो टेप लगती है। जैसे ही वो उसे प्ले करता है तो उसे देखकर वो चौंक जाता है, क्योंकि इस वीडियो में सोनिया और ल्यूगी का बॉस जिस्मानी खेल खेल रहे थे। ये देखकर वो सोनिया से और भी नाराज हो जाता है। तभी उसे फ्रैंकी का फटा हुआ कोट मिलता है। जब वो किसी काम से अपने स्टोर रूम में गया तो उसे वहाँ फ्रैंकी की लाश नजर आती है और साथ ही साथ उसे सोनिया की डायरी के फटे हुए पेज भी मिल जाते हैं, जिन्हें पढ़कर ल्यूगी के तोते उड़ गए थे। अब उसे सोनिया की सारी सच्चाई पता चल चुकी थी। वो जल्दी जल्दी पुलिस को सोनिया की सच्चाई बताना चाहता था, मगर तभी सोनिया घर आकर ल्यूगी को बेहोश कर देती है। वो उसे रस्सी से बांधकर उसे होश में लाती है और उसे रिझाने लगती है। इसी बीच मार्शला भी ल्यूगी को फोन कर रही थी, जिसे कोई नहीं उठाता। अगले दिन सोनिया ल्यूगी के पास आकर उसे बताती है कि मेरे पेरेंट्स कहीं घूमने नहीं गए थे, मैंने उन्हें मार डाला था क्योंकि जब मैं बारह साल की थी तो मेरे पिता ने मेरे साथ जबरदस्ती की थी क्योंकि मैं उनकी सगी औलाद नहीं थी। वो आगे कहती है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, तुम्हें पाने के लिए मैं कुछ भी कर सकती हूँ, किसी को भी मार सकती हूँ। उधर मार्शला के बार बार फोन करने पर जब कोई भी फोन नहीं उठाता तो वो पुलिस को लेकर ल्यूगी के घर तक पहुँच जाती है। दूसरी तरफ ल्यूगी भी अपने आप को आजाद कर घर की छत तक पहुँच गया था। छत पर आकर वो मदद के लिए चिल्लाने लगा। तभी सोनिया वहाँ आकर उस पर हमला करने की कोशिश करती है, मगर ल्यूगी चालाकी से काम लेते हुए सोनिया को ही छत से नीचे फेंक देता है, जहाँ नीचे गिरते ही सोनिया की मौत हो जाती है। और इसी के साथ इस कहानी का यही अंत हो जाता है।